मौमीस टारेंची घ्रति है। म φले प्रफिर से आपका सौगवित करती हूं। घर में हम बहुत सारी चीजे करते हैं, जयसे कभी आंटा गूत रहे होते हैं, कभी सफाई कर रहे होते हैं, कभी कपड़े दो रहे होते हैं। बट हमें पता नहीं होता कि इसको हम English में कैसे बोलें तो बिल्कुल नहीं घबराना है आज हम English सीखने की journey को आगे बढ़ाते हैं और घर में करने वाले चोटी बोटी जो काम है जो हम फीमिल्स करते हैं उसको English में कैसे बोलना है ताकि हम भी बोलें हमारे बच्चे भी सीखें और उनकी vocabulary भी enrich हो तो चलिए फटा फटा आज के वीडियो शुटू करते हैं और जानते हैं इसके बारे में सबसे पहले जैसे आगट ही करते हैं बिस्तर कीरते है हैं यूरे पैछी डालते हैं उसे हम क्या बोलते हैं मैं बिस्तर बना रही हो तो इसे English हम बोलेंगे I am making the bed मैं बिस्तर बना रही हो I am making the bed मैं चाय बना रही हूँ I am making the tea मैं चाय बना रही हूँ I am making the tea मैं आटा गूत रही हूँ आटा गूतने को बोलते है need जो मुठ्थी ऐसे करके आटा गूतते है उसे हम बोलते है need और आटा को बोलते है floor तो हम बोलेंगे I am needing the floor यानि मैं आठा गूस रही हूँ, I am kneading the flour, दूसरा मैं रोटी बना रही हूँ, I am making chapatis, मैं रोटी बना रही हूँ, रोटी ऐसा word है जिसको English में रोटी भी बोल सकते हैं, chapati भी बोल सकते हैं, दोनों फॉर्म में यह चलेगा, तो अगर आप बोलना चाह रहे हैं, I am making the chapati, वो I am chopping the vegetables, मैं सबजी काट रही हूँ, I am chopping the vegetables, मैं सबजी काट रही हूँ, I am chopping the vegetables, मैं अंडा फेट रही हूँ, तो जो फेटनी वाले चीज होती हैं, उसे हम English में बोलते हैं, विसकर, क्या बोलते हैं, विसकर, तो यहां हम बोलेंगे, I am whisking the eggs, मैं अंडा फेट रही हूँ, I am whis Saving the food Saving the food एर तीचे सदस्य पेक्ड्र ये मैं कप्रिस एविव ये सबस्य पर्षिये मैं कप्रिस एलागी मैं कप्रिस एलागी मैं घ्नचे the clothes. मैं first poch रही हूं. === I am mopping the floor. I am mopping the floor. पोछा लगाने को बोलते हैं mop. पोछा को क्या बोलता है mlop. अब पोछा लगाने को screws मौपंग. इसी तरह जरु को बोलते हैं broom. और जोर बिज हम जारु लगाते हैं तो तो साथ क्या लां भी में डाल दो, keep the leftover food in the fridge, keep the leftover food in the fridge, बचा हुआ खाना को बोलते हैं हम leftover food, क्या बोलते हैं leftover food, मैं masala पीस रही हूँ, I am grinding the spices, मैं masala पीस रही हूँ, I am grinding the spices, मैं पूरी तल रही हूँ, I am frying the puris, मैं पूरी तल रही हूँ, I am frying the puri, तो तलने को क्या बोलते हैं, frying, काटने को बोलते हैं, chopping, कद्दुकस करने को बोलते हैं, grinding, फेटने को बोलते हैं, whisking, और बनाने को बोलते हैं, making, तो यह सारे term हैं, आप यूज करेंगे, day to day life में आप कुछ भी कर रहे हो, तो इन सारे word का मतलब आपको पता है, आप इसका अराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, और इसे day to day छोटे-छोटे sentences बराने में बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरह से आपके English बहुत ही अच्छी हो जाएगी, आपको मतलब पता होगा, और आप confidence के साथ बोल पाएंगे, तो यह राज का वीडियो, I hope you वीडियो आपके लिए helpful हो, helpful लगे तो like और share जरूर करें, आप मुझे Instagram और Facebook पे भी जरूर follow करें, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, comment section में जरूर लिखें, देखें, मॉमीस प्लानेट इंडिया, thank you, कुछ बताना चाहते हैं,